दिल दहला देने वाली गटना प्यार का प्रभोजल टुकराने पर सिर्फिरे शाहरूप ने लड़की को जिन्दा जला दिया जारकन के दुमका में एक इवक ने एक तरपा प्यार में असफल होने पर बारवी कक्षा में पढ़ने वाली यूथी को जिन्दा जला दिया जिस से उसकी मौत हो गई गटना के बाद इलाके में इस्तिती तनावपूर्ण हो गई जिसके बाद प्रशासन ने इलाके में धारा 146 लगा दी है दुमका के पुलिस अदिक्षक ने बताया कि गटना में 90 फीसद जुलस गई लड़की को इलाज के लिए रांची हिस्तीत रेमस में बर्ती कराया गया ता जहां रविवार कोहुस की मौत हो गई जरसल बीते 13 अगस्त को शाहरुप नामी युवक ने एक तरफा प्यार में असवल होने पर अपने पडोसी संजीू सिंग की 19 साला बेटी अंकिता पर देरा सोते समय खिड़की से बेटरल फेक कर आँग लगा दी थी गटना के कारण शेतर में सामरदाइक तनाव व्यापत हो गया जिसके बाद बजरंगल विश्व हिंदू परिशत के नेता एंव कारिकरताओं ने इलाके में विरोध परदर्शन किया परदर्शन कारियों ने शाहरूप के खिलाब फास्ट्राइक कोर्ट में मुगनमा चलाने की वाम की है पुलिस ने बताया कि पीडित लड़की का मैजिस्ट्रेट ने बयान दर्ज कर लिया है जिसे अब पीडिता का मृत प्रिवो अंतीम बयान बान दिया गया है शारूप किछले कुछ समय से अंकिता को परेशान कर रहा था और जब वो प्रेम संबंद रखने को राजी नहीं हुबी तो आरोपी ने धंकी दी थी के अगर मेरा कहा नहीं मानोगी तो तुम्हें मार डालूँगा पुलिस ने आरोपी युवक शारूप को इरप्तार कर नियाए खिरासित में जेल बेच दिया है